So hi everyone, this is Saurabh Thakur और आज हम बात करने वाले हैं Postcolonialism की। देखो, Postcolonialism जो है काफ़ी मज़ेदार चीज़ है और काफ़ी लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट भी किया, कमेंट्स में भी कईयों ने लिखा कि Postcolonialism के आप बारे में आप बताइए। इसमें कई राइटर्स आएंगे, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, बहुत डे टू डे लाइफ से रिलेटेड है और मैं तो बहुत खुशकिस्मत मानता हूँ खुद को कि I am an Indian, तो मैं इस चीज़ को अच्छे से एक्सप्लेन भी कर सकता हूँ और आप इस चीज़ को अच्छे से समझ भी सकते हो, है ना। तो भाई मेरे बारे में अगर जानना है तो चैनल के अबाउट सेक्शन में जाइए, और ज़्यादा जानना है तो Dana_Multitasker Instagram पे फॉलो कीजिए, ठीक है। Okay, so we will start Postcolonialism. सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, वैसे Postcolonialism, पहले हम Colonialism और इसकी जो रूट्स है वो Imperialism में बसी है, ठीक है। अब Imperialism समझेंगे पहले क्या होता है, ठीक है। Imperialism, देखो एक होता है Imperialism, एक होता है एम्पिरिसिज्म, ठीक है। सिज्म वाला जो है वो रैशनलिज्म का अपोजिट होता है। रैशनलिज्म मतलब कि बिल्कुल अपना बिल्कुल फैक्ट्स और उस पे चलना, और एम्पिरिसिज्म होता है थोड़ा सा इमोशंस पे चलना, ठीक है, थोड़ा एक्सपीरियंसेस पे, परसेप्शंस पे, ठीक है, वो होता है। एम्पिरिसिज्म अलग चीज़ है, Imperialism अलग चीज़ है, इसमें आपने कंफ्यूज नहीं होना है। ये Imperialism जो है ये रिलेटेड है एम्पायर से। Imperialism का सिंपल सा मतलब है जब कोई स्टेट, कोई पावर अपना जो एम्पायर है वो बढ़ाना चाहता है फोर्सफुली, ठीक है। इसमें एक याद र-, चीज याद रखना, Imperialism फोर्सफुली होता है, मिलिट्री फोर्स से रिलेटेड होता है, ठीक है। मान लो मैं एक राजा हूं, ठीक है, या फिर मैं कोई भी एक रूलर हूं, तो मैं अपना एम्पायर बढ़ाना चाहता हूं, तो मैं क्या करूंगा, साथ वाले जगह में जितने भी एरियाज आएंगे उन पे आक्रमण करता जाऊंगा और उनको अपने अधीन करता जाऊंगा। जैसा आजकल अफगानिस्तान में हो रहा है, तालिबान जो है, तालिबान का पहले अफगानिस्तान में बहुत बड़ा कब्जा था, उसके बाद नाटो वगैरह अमेरिकन फोर्सेज ने उनको वहां से भगा दिया, लेकिन आज की डेट में वो अमेरिका, बाइडन कह रहा है कि हमने जो है फोर्सेज अब वापस लेकर जानी है अफगानिस्तान से, तो वहां पर अब तालिबान एक्टिव हो गया है। तालिबान अपना एम्पायर और बढ़ाना चाहता है, पूरे अफगानिस्तान को अपने अंडर करना चाहता है, लगभग 100 डिस्ट्रिक्ट्स उसने अपने अंडर कर दिए, ठीक है। तो उस तरीके से वो क्या कर रहा है, वो भी एक Imperialism का ही हिस्सा है। तो अंग्रेजों ने भी क्या किया था इंडिया में, मैंने कहा मैं एक इंडियन हूं और अच्छे से समझा पाऊंगा। हम इंडिया खुद एक Imperialism का एक पार्ट रहा है, ठीक है। हम जो है, हम कॉलोनाइज्ड लोग हैं। अब ये Colonialism आ गया ना यहाँ पे, ठीक है। एक होता है कॉलोनाइजर, एक होता है कॉलोनाइज्ड, ठीक है। तो कॉलोनाइजर होगा, कॉलोनाइजर वो लोग होते हैं जो अपनी कॉलोनीज बसाते हैं कहीं जाके। अभी Imperialism से ही स्टार्ट होता है। मान लो इंपीरियल, अब अंग्रेज हमारे देश में आए, ठीक है, लगभग उन्होंने 200 साल यहाँ पे राज किया। तो पहले वो आए, पहले उन्होंने बिजनेस स्टार्ट किया, ईस्ट इंडिया कंपनी आई, धीरे धीरे वो अपना एम्पायर बढ़ाते गए, ठीक है। फिर अपनी कॉलोनीज बसाते गए, कहीं पे ऑफिसेज बना दिए, कहीं रेलवेज बना दिया, कुछ बना दिया, तो वहाँ पर कॉलोनीज बनाते चले गए। तो हमारा, हम जो है, हम कॉलोनाइज्ड हो गए, ठीक है, हम उनके अधीन हो गए। तो वो है Colonialism, जब कोई अपनी कॉलोनीज वहां पे बसाता है, ठीक है। अब ये जो Imperialism है, इसमें क्या-क्या चीजें थोपी जाती है जहां पे एम्पा-, अपना एम्पायर जो है स्थापित किया जाता है, जैसे कि कल्चर है, ठीक है, लैंग्वेज है, लिटरेचर भी है, पॉलिटिकल आइडियाज है, पॉलिटिकल आइडियाज है, इकोनॉमी से रिलेटेड चीजें हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें वहां पे थोपी जाती है। अब जहां पे आप अपना एम्पायर स्थित करोगे वहां पे आप अपना कल्चर भी स्प्रेड करोगे, इंपोज करोगे, बल्कि लैंग्वेज भी इंपोज करोगे। आज हम इंग्लिश पढ़ रहे हैं, today we are studying English literature. Why? Because once Britishers came here, they ruled here, they set up their colonies in India, ठीक है। तो इसीलिए आज हम इंग्लिश पढ़ रहे हैं। English is just a language, but यहां पे इतना हाइप कर दिया इंडिया में कि the person who knows how to speak in English is genius. So this, ये चीज जो है रिलेट कर दी किस चीज से? जीनियस से, that if you are able to speak good English you are a genius. हालांकि it is just a language, just like Punjabi, Marathi, Hindi, Pahari, जो कुछ भी हम बोलते हैं, it's just a language, we are learning a language, nothing more than that. But हमें इतना हाइप कर दिया है कि okay if you don't know English you are duffer, ठीक है, तो कोई फायदा नहीं है आपका जीने का। तो आज हम इंडिया में जो कुछ भी मैं ये कपड़े पहन रहा हूँ, जीन्स हम पहनते हैं, है ना, शॉर्ट्स लड़कियां पहनती है, ठीक है, बाकी बहुत सारी चीज़ें, हम जो डांस करते हैं, हम जो गाने सुनते हैं, हम जिस हिसाब से टेबल कुर्सी पर बैठ के खाना खाते हैं, फोक यूज़ करते हैं, ठीक है, हम पहले हाथ से खाया करते थे हिंदू लोग, अभी भी साउथ में तो अभी भी ज़मीन पे बैठ कर केले के पत्ते पे हाथों से खाया जाता है ना। लेकिन हम अब बहुत सारे ऐसे जो लोग ज़्यादा अमीर हो गए हैं, जिनके दिमाग ज़्यादा खराब हो गए हैं, वेस्टर्नाइजेशन इतनी ज़्यादा हो गई है, किस वजह से? क्योंकि अंग्रेज़ कभी यहाँ आए थे। आपको पता है जीन की पैंट लेबरर्स के लिए बनाई गई थी क्योंकि वो मजबूत होती है, फटती नहीं है, लेकिन आज वो हमारा फैशन है ना। तो ये सारी चीजें हैं कि हम कॉलोनाइज्ड कभी हुए थे, कॉलोनाइजर्स हमारे ये थे, ब्रिटिशर्स थे, ठीक है। तो ब्रिटेन ने हमें अपने अधीन अपना गुलाम बनाया था। तो जितने भी गुलामी वाला जो सीन है वो सारा Postcolonialism में आएगा, ठीक है। अभी Postcolonialism मैं समझाऊंगा, पहले मैं ये बैकग्राउंड क्लियर कर रहा हूँ, ठीक है। तो culture, language, literature, political ideas, economy, ये सब कुछ वहां पे थोपा जाता है, ठीक है। अब हेजमनी मैंने बात की थी, हेजमनी होता है रूल बाय कंसेंट, लेकिन ये फोर्सफुली होता है, ठीक है। एक होता है हार्ड रूल, एक होता है सॉफ्ट रूल। तो ये हार्ड रूल होता है Imperialism वाला, ठीक है। तो ये इसी से Colonialism का जन्म होता है। अब ये Postcolonialism क्या है? Postcolonialism एक क्रिटिकल थियरी है, एक एकेडमिक स्टडी है। किस चीज की स्टडी करते हैं ये? हिस्ट्री की स्टडी। किसकी हिस्ट्री? Colonialism की हिस्ट्री। मान लो इंडिया में अंग्रेज आए हैं, उस पर उसकी क्या हिस्ट्री रही, क्या कॉलोनाइज जो हम लोग थे हम पे उसका क्या फर्क पड़ा, जो मैंने अभी आप सब कुछ बताया कि जैसे हम घूमने फिरने, हमारा हनीमून है, हम वैलेंटाइंस डे मनाते, पूरा वीक मनाते, वो सारा जो अंग्रेजों का हमें दिया हुआ है जो हम आज भी ढो रहे हैं। अभी बहुत सारे राइटर्स आएंगे, Homi k Bhabha है, Hybridity, वो इसी की बात करेगा, है ना। तो Postcolonialism वो है कि Colonialism के बाद, पोस्ट है ना, Colonialism के बाद क्या क्या असर हुए कॉलोनाइज्ड पे भी और कॉलोनाइजर्स पे भी, ठीक है, जिन्होंने कॉलोनाइज किया, जिन्होंने रूल किया, उन पर भी इसके असर हुए। अब रडयार्ड किपलिंग ने एक लिखी है व्हाइट मैन मैन्स बर्डन, एक पोएम लिखी है, तो उसमें उसने वही बात की है कि व्हाइट मैन पे एक बर्डन है इन लोगों का जिन पे वो रूल कर रहे हैं, ठीक है। तो पोस्ट कॉलोनियल उसी चीज की हिस्ट्री में जाना है और उसमें देखना है कि क्या असर हुआ है, ठीक है। हिस्ट्री पे क्या असर हुआ है, कल्चर पे क्या असर हुआ है, लिटरेचर पे क्या असर हुआ है, सारी चीजों का असर जो है वो देखना है Postcolonialism में। तो ये इसी हिसाब से अगर किसी टेक्स्ट को एनालाइज भी करना है तो उसमें यही सारी चीजें ढूँढने की कोशिश करेगा एक जो इस थियरी का बंदा होगा कि इसमें क्या क्या Colonialism से रिलेटेड चीजें हैं। अब आप Imperialism, Colonialism और Postcolonialism अच्छे से समझ गए हो, ठीक है। तो अब हम आगे चलते हैं थोड़ा सा। देखो ये जो Imperialism है बहुत पहले स्टार्ट हो गया था इलेवन थर्टीन सेंचुरी में। जैसे कि बहुत सारी कंट्रीज है, इजिप्टियन अगर हम बात करें, है ना, और बेबीलोनियन की बात करें और आपका पर्शियन की बात करें, सभी ने रूल किया है ना। इसमें सबसे बड़ा जो एक नाम आता है ब्रिटेन का। तो ऐसा कहा जाता है that by the end of nineteen century even one fifth of the land area of the world was under Britain. अब ब्रिटेन के अंडर इतना सब कुछ था, ब्रिटेन का जो इतिहास रहा है वो बिल्कुल लड़ाई वाला ही रहा है। अब इसके अंडर कौन, ब्रिटेन ने किस किस कंट्री पे रूल किया? एक तो सबसे पहले हमारी इंडिया आ गई, फिर ऑस्ट्रेलिया आ गया, ठीक है, न्यूजीलैंड आप कह लो, ठीक है, एनजेड लिख लिया मैंने, न्यूजीलैंड, कनाडा, साउथ अफ्रीका, ये मैं थोड़ा गंदा गंदा लिख रहा हूं, आपको सबको स्पेलिंग्स तो पता ही है कंट्रीज है ना। साउथ अफ्रीका है, बर्मा है, सूडान है। तो ये सारी कंट्रीज जिन, देखो हम आज वर्ल्ड लिटरेचर जो पढ़ते हैं ना, उसमें वही सारी कंट्रीज आती है जहां पे ब्रिटेन ने कभी रूल किया था। इवन अमेरिका भी गुलाम था, ठीक है, अमेरिका भी शायद 1776 के आसपास आज़ाद हुआ है ना, जहां तक मुझे याद आ रहा है। तो India, Australia, New Zealand, Canada, South Africa, ये बर्मा, सूडान, इन सब का लिटरेचर हम पढ़ते हैं ना, आप वर्ल्ड लिटरेचर में जो भी नेट की तैयारी कर रहा है ना। तो अब ये समझ लेना कि जो साउथ अफ्रीका के जो राइटर्स होंगे, जैसे Nagugi wa Thiong'o है, Ben Okri है, Chinua Achebe है, वो सारे इसमें आएंगे। ऑस्ट्रेलिया के, इंडिया के तो आएंगे आएंगे, फिर वो डायस्पोरा वो अलग चीज़ आ जाती है, चलो इतना डिटेल में हमने नहीं जाना, आप ऐसे ही खज्जल हो जाओगे ना। अभी सिर्फ Postcolonialism की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें, अब इसकी कई सारी कनोटेशंस है Postcolonialism की, Imperialism की। अब इसमें कई लोग कहते हैं, अब जो इकोनॉमिस्ट थे Imperialism के लिए उन्होंने कहा, जैसे कि बड़े इकोनॉमिस्ट है एक डेविड रिकार्डो है और एडम स्मिथ है, तो उन्होंने क्या कहा कि ये जो Imperialism है, इस, ये तो ये तो बेवकूफ बनाने वाला काम है, इसमें तो एक छोटे से ग्रुप का ही फायदा हो रहा है, बाकी जिस पे आप कॉलोनाइज कर रहे हो उनका कोई फायदा नहीं है, आप अपने बेनिफिट के लिए उनको कॉलोनाइज कर रहे हो, उसको एक्सप्लॉइट कर रहे हो, ठीक है, तो इसमें एक छोटे से ग्रुप का फायदा है। फिर मार्क्सिस्ट आए, लेनिन, बुखारिन वगैरह, उन्होंने कहा कि ये तो एक कैपिटलिज्म का ही एक लेट वर्जन है, ठीक है, कि कैपिटलिज्म की एक लेट स्टेज है। कैपिटलिज्म मैंने अपने मार्क्सिज्म वाली वीडियोज में सब कुछ अच्छे से समझाया है। फिर उसके बाद मार्क्सिज्म के बाद कुछ लोग आए, उन्होंने जैसे कि बेकन है, है ना, और मैकियावेली है, और हिटलर है, मुसोलिनी है। इन लोगों ने क्या कहा कि सोशल डार्विनिज्म से रिलेटेड कि ये जो Imperialism चल रहा है ये तो एक बस सर्वाइवल है, स्ट्रगल फॉर सर्वाइवल है सोसाइटी में, अगर आपने स्ट्रगल करना, survival of the fittest, Charles Darwin यही कहता है ना, तो इन लोगों ने इसको इस तरीके से माना। अब इसमें कुछ Postcolonialism कहाँ से थोड़ा बहुत शुरू होता है, यहाँ पे तीन कंटिनेंट्स है जिसे हम Third world भी कहते हैं उनकी कंट्रीज को। एक है एशिया, दूसरा है लैटिन अमेरिका और एक है साउथ अफ्रीका, ठीक है जी। ये तीन कंटिनेंट्स हैं, इसे थर्ड, इस इन कंट्रीज को गुलाम बनाया गया था, इन कंटिनेंट्स में जो कंट्रीज आती है, ठीक है, उनको गुलाम बनाया गया था। उनका जो स्ट्रगल है Colonialism के खिलाफ वो Postcolonialism में आएगा, ठीक है। तो उसने भी कहीं ना कहीं जन्म दिया। इन कंट्रीज को Third world कंट्रीज कहा गया, ठीक है। इसमें बहुत सारी कंट्रीज है। तो आप लैटिन, अब Third world अब नहीं कहा जाता, अब इन्हें Tricontinent कहा जाता है। Tricontinent, ट्राई मतलब तीन, तीन कंटिनेंट। तो Asia, South Africa and Latin America, ठीक है। तो ये जो तीन है इन्हें क्या कहा गया, इन्हें कहा गया Tricontinent. अफ्रीका, एशिया, साउथ नहीं, आप अफ्रीका रखो, Africa, Asia and Latin America, ठीक है। तो ये आपकी Third world कंट्रीज हो गई। तो मतलब कि इन पे भी रूल किया है ब्रिटेन ने, तो वो सारा फिर Postcolonialism में आएगा, ठीक है। तो मैं समझता हूं कि इससे ज़्यादा मैं नहीं समझा सकता आपको Postcolonialism, वैसे तो इतना मुश्किल है नहीं समझने वाला, पर फिर भी हम इंडियंस हैं, हमें भी गुलाम बनाया है, हम भी कॉलोनाइज्ड लोग हैं, है ना। तो अब आपने ये याद रखना है। अब मैं आपको थोड़े से इसके ना राइटर्स और थोड़े थोड़े वर्क्स बताता हूँ। अब Postcolonialism में सबसे बड़ा नाम है, दो तीन नाम बहुत बड़े, एक तो Frantz Fanon, F R A N T Z, Frantz Fanon, ठीक है। फिर है Homi k Bhabha, ठीक है। फिर है Edward Said, फिर है Gayatri Chakravorty Spivak, C Spivak, Gayatri Chakravorty Spivak, ठीक है। फिर इसमें एक हेनरी लुइस गेट्स जूनियर, इसका नाम भी आता है, ठीक है, एच ई हेनरी, ठीक है, हेनरी लुइस गेट्स जूनियर, इसमें भी, इसने भी काफी वर्क्स लिखे। फिर इसमें आप Ben Okri भी है, डेरेक वॉलकॉट भी है, वॉलकॉट की क्या स्पेलिंग है देख लेना, है ना, डेरेक वॉलकॉट भी इसमें आएगा। इसमें आपका Salman Rushdie भी आएगा, ठीक है। अभी एम सीजर भी है एक, एम Negritude Movement वाला बंदा है ये एम सीजर, है ना। दो बंदे इसके साथ और भी थे, Leopold Senghor and, Leopold Senghor and Dhawan, कुछ तीस, तीसरे का मैं नाम भूल गया ना, तो नेग्रीट्यूड वाले बंदे हैं ये। अब इस वीडियो में मैं क्या क्या समझाऊं, मैं सोच रहा हूँ नेग्रीट्यूड भी समझा दूँ, फिर वो हार्लेम रेनेसांस से आया, फिर वो भी समझाना पड़ेगा, बहुत लंबी हो जाएगी वीडियो, है ना, उसको कभी और कवर कर लेंगे। अभी Postcolonialism की बात करते हैं। तो बड़े नाम है Frantz Fanon, Homi k Bhabha, Edward Said, ठीक है। Edward Said Orientalism वाला बंदा है, ठीक है। होमी के भाभा के भी काफी अच्छे अच्छे कंसेप्ट हैं। अब इसमें एम सीजर ने एक बुक लिखी डी कॉलोनाइ, डिस्कोर्स ऑन ये Colonialism, ठीक है, discourse on Colonialism M Caesar का है ये। अब इसमें एक नाम और भी आता है, जॉर्ज, अब कहाँ लिखूं, George Lammings, Lamming है ना, George Lamming. George Lamming ने एक बुक लिखी the pleasures of exile 1960 में, ठीक है, वो भी इसमें आता है। एम सीजर का मैंने बता दिया डिस्कोर्स ऑन Colonialism जो भी है इसका। फिर ये अप, अपना Frantz Fanon, इसने the wretched of the earth भी लिखा है, ब्लैक स्किन वाइट मास्क भी लिखा है, होमी के भाभा के, इनकी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, फैनन, होमी के भाभा, Edward Said, ठीक है, इनकी अलग से वीडियोस बनाऊंगा। एक वीडियो और बना दूंगा, उसमें गायत्री और ये हेनरी जो भी बचे होंगे उनको मैं कवर कर लूंगा, ठीक है। तो इसमें ये ये लोग हैं। अब एक इन्होंने जर्नल भी निकाला था, वो किस नाम से निकाला था, Tricontinent के नाम से। तो उसमें भी काफ़ी जो भी बातें की गई कि एक अलायंस किया गया कि चलो भाई इकट्ठे हो जाओ, है ना, और ये Postcolonialism जो है इसके खिलाफ, ये जो Colonialism वगैरह इसके खिलाफ बात करो, ठीक है। तो अभी आपको मैं ये राइटर्स आपने याद रख लेने हैं ना, ये Postcolonialism. वैसे लिस्ट बहुत लंबी है, अब जितने भी मैंने आपको कंट्रीज बताई, अब उनके जो राइटर्स होंगे वो मैक्सिमम राइटर्स जो है Postcolonialism में आएंगे, क्योंकि वो लिखेंगे ही, वो अपनी भड़ास तो निकालेंगे कहीं ना कहीं, है ना। तो बहुत लंबी लिस्ट है, ये मैंने आपको मेन मेन राइटर्स बताए, ठीक है। इसमें एक Nagugi wa Thiong'o का नाम भी आता है, चलो उसको मैं बाद में बताता हूँ। अब एक वर्क बहुत इंपॉर्टेंट है, Empire Writes Back, the Empire, Empire Writes Back. मैं आपको वर्क्स अभी बाकी राइटर्स के इसलिए नहीं बता रहा क्योंकि तीन चार राइटर्स में इंडिविजुअली कवर करने वाला हूँ, है ना, तो उसमें उनके वर्क्स बताऊंगा। जो ऐसे वर्क्स है जो उसमें नहीं आएंगे तो वो मैं आपको बता रहा हूँ। The Empire Writes Back 1989 में आया शायद, चलो ये मैं डेट कंफर्म कर लूंगा अभी। अब इसके राइटर्स सुन लो, Gareth Griffiths, G R A F F I T H S, Bill Ashcroft, बिल एशक्रॉफ्ट, तीन राइटर्स है इसके, है ना। और हेलन टिफिन, टिफिन वो जो स्कूल को ले जाते हैं, ये दोनों बंदे, ये बंदी है, ठीक है। एम्पायर राइट्स बैक, इसकी डेट मैं एक बार कंफर्म कर लेता हूँ, हाँ जी 1989 ही है, यही है इसकी डेट। फिर इसमें एक अब्दुल जैन मोहम्मद, ये बंदा भी आता है, इसने भी काफ़ी वर्क्स लिखे। Benita Perry, B N I T A, Benita Perry, ये भी एक राइटर है, है ना, लड़का है लड़की है पता नहीं, नाम से तो लड़की लग रही है, तो ये आपने नाम याद रख लेना बस, ऐसी थोड़े माइनर राइटर सही है, है ना। जो द एम्पायर राइट्स बैक, ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, ये पूछी जा सकती है कहीं भी, है ना, नेट में, तो इसको आपने याद रख लेना। फिर मैं आपको एक दो राइटर्स और बताता हूँ, उनके एक दो वर्क्स बताता हूँ जो मैं इंडिविजुअली कवर नहीं करूँगा। एक ना मैमी था, Memmi, Albert Memmi, Albert Memmi, M E double M I, इसको मैमी वो वाली याद रख लो जो उसमें होती है ना पिरामिड में ममी, है ना। तो एल्बर्ट मैमी ने एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्क लिखा है, Coloniser and the Colonized. इसकी इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा मैं अभी आपको। Coloniser and the Colonized 1957 में ये आया। इसका प्रीफेस जो लिखा था वो लिखा था जॉन पॉल सार्टर ने, एग्जिस्टेंशियलिज्म वाला बंदा, इसको भी मैं कवर कर चुका हूँ अपनी वीडियो में, देख लेना। Coloniser and the Colonized बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। एल्बर्ट मैमी की ही एक और बुक है द पिलर ऑफ सॉल्ट, है ना, नमक का पिलर, ये आया 1953 में। इसका प्रीफेस लिखा है एल्बर्ट कैमू ने, ठीक है जी। The pillar of salt 1953 Albert Memmi का है ना। और Coloniser and the Colonized, उसने उसके बाद इसी का एक नेक्स्ट वर्जन भी निकाला, Decolonisation एंड Decolonised, कुछ ऐसा वर्क है, हाँ यही है, Decolonisation एंड the Decolonised, बस ये याद रखना आपने, Coloniser and the Colonized, Decolonisation and the Decolonised, ठीक है, तो वो भी वर्क है। तो ये दो वर्क्स तो आपने इसके याद रखने ही रखने हैं, ठीक है, ये दो वर्क्स एल्बर्ट मैमी। चलो जी ये हो गया। तो Postcolonialism का मैंने आपको लगभग सब कुछ बता दिया। देखो Negritude जो मूवमेंट थी ना, Negritude भी वो फ्रांस में चली थी, तो फ्रांस में जो Colonialism के खिलाफ वो मूवमेंट थी उसमें भी मतलब Negritude जो ब्लैक लोग थे उनको इकट्ठा किया गया कि चलो इसके खिलाफ लड़ने के, इसके लड़ने के खिलाफ कुछ हम ऐसा करते हैं जिसमें एकता हो, ठीक है, यूनिटी हो। तो जो ब्लैक पीपल थे उनको इकट्ठा करके किया ये, ठीक है। तो फ्रांस में चली थी, फ्रैंकोफोन जो फ्रे-, फ्रेंच बोलने वाले लोग थे, है ना, ये मार्टिनिक एक आइलैंड है वहाँ का था ये M Césaire, M Césaire, Leopold Senghor and, uh, मैं तीसरे बंदे का नाम बताता हूँ, लियोन डमस, लिख ही देता हूं ना, आप इसका क्वेश्चन आता है, आया है एक बार। M Césaire, Leopold Senghor, Alexander Dumas, D A M A S, ठीक है। अलेक्जेंडर नहीं है यार, लियोन है, Leon, sorry, L E O N, Alexander नहीं है ये, अलेक्जेंडर डुमास एक और राइटर है, वो मुझे याद आ गया यहाँ पे, लियोन डमास, ठीक है। तो ये तीन लोग हैं नेग्रीट्यूड के, ये है नेग्रीट्यूड, ठीक है जी, Negritude Movement थी, याद रख लेना। चलो जी, तो Postcolonialism अब आप समझ गए हो क्या है, उस चीज़ की स्टडी करना कि कॉलोना जो Colonialism के टाइम पे कॉलोनाइजर और कॉलोनाइज्ड पे क्या क्या असर पड़ा, उनकी हिस्ट्री पे, उनके कल्चर पे, उनकी पॉलिटिक्स पे और इकोनॉमी पे, सारी चीज़ों की स्टडी करना, कॉलोनाइजेशन का जो भी इफेक्ट पड़ा है। अब बेल्जियम जो था, बेल्जियम मुझे याद आ रहा है, तो बेल्जियम भी कॉलोनाइजर अच्छा था, उसने भी अफ्रीका में बेल्जियम कॉन्गो को एस्टेब्लिश किया था, जो कि हार्ट ऑफ डार्कनेस में जोसेफ कॉनरेड 1899 में जो आया है उसमें जो उसने बात की है, ठीक है, तो वो भी है। तो ये सारी कॉलोनीज का है, जो लोग वॉर करते थे, Imperialism, अपना एम्पायर बढ़ाना फोर्सली, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं जी, ठीक है। तो Postcolonialism ख़त्म हो गया, अब इसमें कोई कंफ्यूजन वाली बात है नहीं। अब अगली वीडियोस में मैं ये Edward Said, Homi k Bhabha और Frantz Fanon, इनकी बात करूंगा। इनके जो अगर टर्म्स होगी कुछ तो वो भी, नहीं तो वर्क्स आपको बताऊंगा, ठीक है। चलो जी, तो इस वीडियो में इतना ही। You can follow me on Instagram, ये मैंने स्टार्टिंग में बोल दिया था, दो दो बार बोलता हूँ मैं भी यार। चलो, तब तक अपनी लाइफ को एंजॉय करो और बाय।